Review करेंगे film the lion king. Film के विजुअल्स शानदार हैं। एक रियलिस्टिक दुनिया बनाई गई है जिसमें कुछ भी अनरियल नहीं लगता। इस बनावटी दुनिया को रियल दिखाने में किसी भी तरह की कसर नहीं छोड़ी गई है। छोटी छोटी चीज़ें जैसे कि घास, कीड़े, आसमान, तारे, इन सबको बेहतरीन तरीके से फिल्म में पेश किया गया है। इस आर्टिफिशियल दुनिया को इतना रियल दिखाने के लिए टेक्निकल टीम की तारीफ की जानी चाहिए। John Favreau ने the lion king से पहले the jungle book नाम की फिल्म भी बनाई थी, जिसे काफ़ी अप्रिसिएशन मिला था। एक बार फिर से वो एक रीमेक फिल्म लेकर आए हैं जिसका नाम है the lion king. The lion king nineteen ninety four की animated film the lion king की ही रीमेक है। नाइनटीन नाइंटी फोर वाली the lion king को आज भी एक क्लासिकल फिल्म माना जाता है और जैसे कि हम Hindi फिल्मों को लेकर अक्सर कहते हैं कि कुछ क्लासिकल चीज़ों के साथ छेड़छाड़ नहीं की जानी चाहिए, ऐसी फिल्में एक ही बार बना करती हैं। फॉर एग्जाम्पल आप Bollywood की फिल्म शोले ले लीजिए। शोले फिल्म को कई बार रीमेक किया गया, लेकिन कोई भी रीमेक फिल्म ओरिजिनल फिल्म के आसपास तक भी नहीं पहुंच पाई। ऐसा ही कुछ इस फिल्म the lion king के साथ भी है। ओरिजिनल the lion king जो कि नाइनटीन नाइंटी फोर में रिलीज हुई थी, उस फिल्म के मुकाबले इस फिल्म में बेहतर ग्राफिक्स है, बेहतर विजुअल इफेक्ट्स हैं, लेकिन इस फिल्म में ओरिजिनल फिल्म के कुछ बेहद पॉपुलर कैरेक्टर्स को रिप्लेस कर दिया गया है। ओल्ड is gold वाली कहावत यहाँ पर सटीक बैठती है, लेकिन इसके बावजूद जो आज की जनरेशन है, आज के बच्चे हैं जिन्होंने शायद नाइनटीन नाइंटी फोर वाली the lion king ना देखी हो, उनके लिए ये एक फ्रेश फिल्म की तरह होगी। इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इस फिल्म को देखें तो ये फिल्म आपको सेवेंटीज़ एटीज़ की Bollywood फिल्मों से मिलती जुलती नजर आएगी, जहां पर बचपन में हीरो के पिता की हत्या हो जाती है, वो घर वालों से बिछड़ जाता है, किसी और जगह दूसरे लोगों द्वारा परवरिश, ये सारी चीजें Bollywood फिल्मों में काफी पॉपुलर रही थी। इस तरह की थीम पर Bollywood में बहुत सारी फिल्में बन चुकी हैं। फर्क सिर्फ इतना था कि इंडियन फिल्म्स में एक्टर्स थे और यहाँ पर यही कहानी जानवरों पर बेस्ड है। फिल्म कई जगह स्लो हो जाती है, खास तौर पे जहां पे गाने आते हैं। कई बार गाने बोर भी करते हैं और फिल्म थोड़ी थमी सी नजर आती है। फिल्म में कैरेक्टर्स के इमोशंस काफी अच्छे लगते हैं, काफी रियल लगते हैं। कुछ जगह डायलॉग्स के साथ इमोशन और जेस्चर का मिला जुला रूप देखने को मिलता है। जानवर होते हुए भी इंसानों की तरह डायलॉग्स बोलते समय कुछ एक्स्ट्रा पोजेस देना, जैसे कि किसी मजाकिया डायलॉग को बोलते समय खुजली करना, ये सब देखने में थोड़ा अच्छा लगता है। फिल्म में मुफासा का वॉइस ओवर किया है शाहरुख खान ने और मुझे शाहरुख खान की वॉइस डबिंग काफी अच्छी लगी। इसका रीजन शायद कुछ शाहरुख खान के डाई हार्ट फैंस को बुरा लगे, बट इस फिल्म में उन्होंने वॉइस ओवर के लिए अपनी एज के हिसाब से ही कैरेक्टर को चुना है। डायलॉग सुनते हुए ऐसा फील होता है कि शाहरुख खान शायद Bollywood फिल्मों में भी इस एज के कैरेक्टर को ज्यादा बेहतर तरीके से कर सकते हैं। जैसे कि इस फिल्म में उन्होंने लीड हीरो यानी कि सिम्बा के पिता के लिए डबिंग की है। एक राजा किस तरीके से अपने बच्चे को एक सशक्त राजा बनने की सीख देता है, वो शाहरुख खान की आवाज में काफी सूट करता है। इसके अलावा सिम्बा की आवाज दी है उन्हीं के बेटे आर्यन खान ने। बाकी के कैरेक्टर्स के लिए आशीष विद्यार्थी, असरानी, संजय मिश्रा और श्रेयस तलपड़े जैसे एक्टर्स ने आवाजें दी हैं। फिल्म के एक्शन पर भी थोड़ा सवाल उठाया जा सकता है। एक्चुअली आज के दौर में हमने कई सारी ऐसी बेहतरीन कंप्यूटर एनिमेटेड फिल्में देखी हैं कि इस फिल्म से हमारी एक्सपेक्टेशंस थोड़ी ज्यादा बढ़ जाती हैं, लेकिन इस डिपार्टमेंट में ये फिल्म थोड़ा सा निराश करती है। हालांकि रियल में लायन फाइट इसी तरीके से होती है, लेकिन ये फिल्म है थोड़ी और फास्ट एक्शन सीक्वेंसेस हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छा है, सीन्स को पावरफुल बनाता है। कहीं पर भी बैकग्राउंड म्यूजिक ज्यादा लाउड नहीं होता। इवन इमोशनल सीन्स में भी एक बैलेंस्ड बैकग्राउंड म्यूजिक रखा गया है जो आज के हिसाब से अच्छा लगता है, वरना पहले तो इस तरह के सीन्स में वायलिन और पियानो बजा बजा कर सीन को एक्स्ट्रा ड्रामेटिक कर दिया जाता था। फिल्म की सबसे अच्छी चीज है इसके विजुअल इफेक्ट्स, इसके ग्राफिक्स। फिल्म को बनाने में जो मेहनत लगी है वो इस फिल्म में महसूस की जा सकती है। छोटी छोटी डिटेलिंग्स का फिल्म में ध्यान रखा गया है। मुझे इस फिल्म से थोड़ी ज्यादा एक्सपेक्टेशंस थी। अगर आपने भी नाइनटीन नाइंटी फोर वाली the lion king देखी है तो इस फिल्म को देखकर थोड़ा सा डिसअपॉइंट आप हो सकते हैं, बट स्टिल ये फिल्म आज के बच्चों को पसंद आ सकती है। तो फैमिली के साथ एक और शाम आपके पास इंजॉय करने का मौका है। मेरी तरफ से इस फिल्म को three stars. Have a nice day.